परीक्षा सुधार प्रक्रिया का नेतृत्व करेंगे पूर्व isro प्रमुख। पूर्व isro प्रमुख के राधाकृष्णन परीक्षा प्रक्रिया में सुधार पर सात सदस्यीय पैनल का नेतृत्व करेंगे। इस बात की घोषणा शिक्षा मंत्रालय ने की है। केंद्र सरकार ने कहा है कि पैनल अपनी जांच की रिपोर्ट दो महीने के भीतर पेश करेगा। यूजीसी नेट को रद्द करने और नीट यूजी 2024 के कथित पेपर लीक को लेकर आलोचनाओं का सामना कर रहे शिक्षा मंत्रालय ने शनिवार को परीक्षाओं का पारदर्शी, सुचारू और निष्पक्ष संचालन सुनिश्चित करने के लिए isro के पूर्व अध्यक्ष के राधाकृष्णन की अध्यक्षता में विशेषज्ञों की एक उच्च स्तरीय समिति के गठन की घोषणा की। सात सदस्यीय समिति परीक्षा प्रक्रिया के तंत्र में सुधार, डेटा सुरक्षा प्रोटोकॉल में सुधार और राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी NTA की संरचना और कार्यप्रणाली पर सिफारिशें करेगी। हैदराबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर बीजे राव और एम्स दिल्ली के पूर्व निदेशक रणदीप गुलेरिया इस समिति में शामिल है। समिति दो महीने के भीतर शिक्षा मंत्रालय को अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। नीट परीक्षा पर फैसला लेगी NTA. NEET paper leak case में बिहार पुलिस की टीम अब मास्टरमाइंड की तलाश कर रही है। पुलिस का दावा है कि सिपाही भर्ती, शिक्षक भर्ती और नीट पेपर लीक केस के तार आपस में जुड़े हैं। जांच एजेंसी ने अब तक की कार्रवाई के बारे में NTA और शिक्षा मंत्रालय के अधिकारियों को पूरे केस की जानकारी दी। सूत्रों की माने तो NTA ने इस जांच रिपोर्ट के आधार पर यह फैसला लेगा कि परीक्षा रद्द करना है या नहीं। वहीं पुलिस ने जला हुआ प्रश्नपत्र और बुकलेट नंबर इकसठ लाख छत्तीस हजार चार सौ अट्ठासी बरामद किया। दावा है कि यह बुकलेट हजारीबाग के एक सेंटर का है। अब तक की जांच में यह स्पष्ट हो गया है कि नूरसराय महाविद्यालय का कर्मी संजीव मुखिया ही पेपर लीक करने वाले गिरोह का सरगना है। पुलिस ने संजीव की तलाश भी तेज कर दी है। आरोप है कि संजीव को एक प्रोफेसर ने व्हाट्सएप पर प्रश्न पत्र भेजा था। इसे पटना और रांची के मेडिकल स्टूडेंट की मदद से हल करवाया गया था। इसके बाद पाँच मई की सुबह उत्तर के साथ इसे करायपुरसराय के चिंटू उर्फ बलदेव के मोबाइल पर भेजा गया था। चिंदू की मदद से पिंटू ने इसका प्रिंट निकाला। इसके बाद पटना के एक प्ले स्कूल में ठहराए गए करीब 20 से 25 अभ्यर्थियों को इस प्रश्नोत्तर को रटने के लिए भेज दिया। पुलिस ने एकंगरसराय प्रखंड में छापेमारी कर एक व्यक्ति को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया है। bsp के स्टार प्रचारकों की सूची जारी। बहुजन समाज पार्टी ने उत्तराखंड विधानसभा उपचुनाव के लिए तेरह स्टार प्रचारकों की सूची जारी की है। मंगलौर सीट पर चुनाव प्रचार के लिए पार्टी प्रमुख mayawati सहित आकाश आनंद और अन्य लोग पार्टी के लिए प्रचार करेंगे। लिस्ट में बड़ा नाम भतीजे आकाश आनंद का है।
जिन्हें लोकसभा चुनाव से ठीक पहले mayawati ने पार्टी की जिम्मेदारियों से मुक्त कर दिया था, लेकिन एक बार फिर उनके नाम से यह साफ हो गया है कि पार्टी में उनकी वापसी अब तय हो गई है। वहीं बसपा के स्टार प्रचारकों की सूची चुनाव आयोग को भेजी गई है। मंगलौर सीट से बसपा ने पार्टी की ओर से दिवंगत विधायक सरवत करीम अंसारी के पुत्र उबैदुर रहमान को ही टिकट दिया है। भाजपा के केंद्रीय नेतृत्व ने बद्रीनाथ और मंगलौर विधानसभा उपचुनाव के लिए स्टार प्रचारकों की सूची जारी कर दी है। पार्टी के 40 स्टार प्रचारक दोनों सीटों पर भाजपा के पक्ष में प्रचार करेंगे। पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री व मुख्यालय प्रभारी अरुण सिंह ने यह सूची जारी की है। स्विस अदालत ने सुनाई हिंदुजा समूह को सजा। हिंदुजा परिवार ब्रिटेन का सबसे धनवान परिवार है। हिंदुजा परिवार के नेतृत्व वाला हिंदुजा समूह करीब 110 साल पुराना है। हालांकि इन दिनों हिंदुजा परिवार गलत कारणों से सुर्खियों में है। दरअसल हिंदुजा परिवार के चार सदस्यों को स्विट्जरलैंड की एक अदालत ने साढ़े चार साढ़े चार साल जेल की सजा सुनाई है। सजा पाने वालों में प्रकाश हिंदुजा और उनकी पत्नी कमल और बेटे अजय के साथ ही उनकी बहू का नाम शामिल है। आरोप है कि हिंदुजा परिवार के सदस्यों पर घरेलू नौकरों के शोषण का आरोप है। प्रकाश हिंदुजा, कमल, अजय और बहू नम्रता पर आरोप है कि उन्होंने स्विट्जरलैंड के जिनेवा स्थित अपने बंगले में काम करने वाले कामगारों का शोषण और गैरकानूनी तरीके से कर्मचारियों को काम पर रखा। उन्हें कम वेतन पर 18 घंटे तक काम कराया गया। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार हिंदुजा परिवार के सदस्यों ने स्विस कानून के तहत तय न्यूनतम वेतन के दसवें हिस्से के बराबर वेतन कर्मचारियों को दिया, जो कानून का उल्लंघन है। Ysrcp का दफ्तर किया गया ध्वस्त। Ysrcp का ताड़ेपल्ली का केंद्रीय कार्यालय शनिवार को ध्वस्त कर दिया गया। वाईएस jagan mohan reddy का कहना है कि chandrababu naidu की टीडीपी प्रतिशोध की राजनीति कर रही है। इस पर टीडीपी का कहना है कि यह अवैध रूप से कब्जा की गई जमीन पर बनाया जा रहा था, इसलिए इसे ध्वस्त किया गया। आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले के ताड़ेपल्ली में विपक्षी पार्टी के निर्माणाधीन केंद्रीय कार्यालय को शनिवार को बुलडोजर से ध्वस्त कर दिया गया है। इसके बाद Ysrcp प्रमुख वाईएस jagan mohan reddy ने आरोप लगाया कि उच्च न्यायालय के आदेशों की अवहेलना करते हुए यह तोड़फोड़ हुई है। उन्होंने एक्स पर एक पोस्ट कर बताया कि chandrababu naidu प्रतिशोध की राजनीति कर कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कार्यालय को ध्वस्त कर प्रतिशोध की राजनीति को अगले स्तर पर ले जाया जा रहा है। उन्होंने टीडीपी नेता को एक तानाशाह बताते हुए कहा कि तानाशाह की तरह उन्होंने Ysrcp के केंद्रीय कार्यालय की मशीनों से खुदाई कर बुलडोजर से ध्वस्त करवा दिया। उन्होंने बताया कि कार्यालय लगभग पूरा बन चुका था। उन्होंने बताया कि सुबह लगभग पाँच बजे तोड़ फोर शुरू कर दी थी। पूर्व मुख्यमंत्री ने आरोप लगाया कि टीडीपी, बीजेपी और जनसेना वाली एनडीए सरकार के तहत दक्षिणी राज्य में कानून और न्याय पूरी तरह से गायब हो गया है। भारत बांग्लादेश सीईपीए पर बात शुरू करने पर सहमत। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री sheikh hasina की शनिवार को बैठक हुई, जिसमें व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते पर सहमति जताई। pm modi ने कहा कि बांग्लादेश भारत का सबसे बड़ा विकास साझेदार है। व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते पर सहमति और समग्र संबंधों को बढ़ावा देने की भविष्य की दृष्टि जैसे मुद्दों पर शनिवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की बांग्लादेश की प्रधानमंत्री sheikh hasina से वार्ता हुई। बातचीत के बाद pm modi ने बताया कि हम अपने संबंधों को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हैं। उन्होंने बताया कि आज नए क्षेत्रों में भारत बांग्लादेश सहयोग के लिए एक भविष्य की दृष्टि तैयार की गई। इस दौरान sheikh hasina भी उपस्थित रहीं। उन्होंने बताया कि दोनों पक्षों ने डिजिटल डोमेन, समुद्री क्षेत्र और रेलवे कनेक्टिविटी के क्षेत्रों सहित व्यापक आधार वाले संबंधों को आगे बढ़ाने के लिए कई समझौतों पर हस्ताक्षर किए। pm modi bangladesh pm sheikh hasina के बीच हुई वार्ता के बाद भारत और बांग्लादेश ने हरित भागीदारी के लिए एक साझा दृष्टिकोण को अंतिम रूप देने वाले दस्तावेज पर हस्ताक्षर किए। इसके साथ ही समुद्री सहयोग और नीली अर्थव्यवस्था पर समझौता भी हुआ। खेत पर काम करते समय रोटावेटर में फंसने से किसान के उड़े चिथड़े, घटनास्थल पर ही हुई युवक की मौत। भितरवार थाना क्षेत्र के हरसी रोड डिपो से आगे की घटना, पुलिस पहुंची घटनास्थल पर जुटी जांच में मृतक मोहर सिंह यादव निवासी वार्ड नंबर ग्यारह भितरवार का।